आज हम लेकर आया हैं दो चरवाले रेखिक समिक्रण इस तरीके से हम solve करेंगे तो आप देखते रह जाएंगे तो यहाँ पर बात यह कर लेते हैं कि आखिफ दो चरवाले रेखिक समिक्रण क्या होता है जिसमें आप समझ सकते हैं जिसमें दो चर होते हैं एक एकस वाई कोई दो चरवाले रेखी समीकरण का ही करना है और इसमें कम से कम दो रेखा हैं के बीच में हम लोग को हल करना है इसके जो है कैसे वैलू निकाली जाएगी इस परिकार से देखना है अब देखिए यह एक्स प्लस भी वाई इसका जो है दो चरवाले का व्यापक समीकरण है तो यह समानतर रेखा ठीक है समानतर रेखा और तीसरी रेखा आपकी क्या होती है आपकी तीसरी रेखा होती है संपाती रेखा कौन से रेखा संपाती रेखा ठीक है यह तीनों रेखा के बारे में हम इस चैप्टर में बात करेंगे और इसको डीप से दिखेंगे कि कौन से रेखा सं यहां से हमने यहां तो यहां से पहले भरीबारी से को श्चैप घरेंगे कि समानतर रेखा होने बीवन अपान बीटू not equal क्या होना चाहिए बीवन अपान बीटू ऐसा कोई आपका सम्मिकरण है तो वो रेखा क्या कहलाती है आपका प्रतिछेदी रेखा क्या लाती है प्रतिछेदी रेखा और जो प्रतिछेदी रेखा होती है जो प्रतिछेदी रेखा होती है वो कैसी हो उसे ओर प्रतिचेहडी ये जो परतिचेहडी रेक्ा होती है क्या कहलाती है संगत थी किस वाले का है आपका ये परतिचहडी रेक्мыla में months Fahrenheit आप पहला ये है कि a1 a2 not equal b1 b2 होता है तो वो रेखा कैसे कहलाएगी प्रतिछेदी रेखा और ये इस तरीके से कटा रहेगा तो उसको हम कहेंगे संगत और संगत रेखा को हम बोलते हैं एक अधिती हलो करते हैं ठीक है तो इस तरीके से हमारा प्रतिछेदी रेखा का हमें सारी पहचान हो गया है अब हमें देखना है क्या है समानतर रेखा समानतर रेखा कंडिशन क्या है a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 यदि a1 upon a2 b1 upon b2 मिले और लास्ट वाला आपका ना समानतर रेखा होती है वह आप लोग हमेशा पढ़ें कि इस तरीके से जो रेखा होती हो क्या कहलाती है समानतर रेखा होती है यानि रेखा के समानतर में दूसरी रेखा खीज दिया जाता है उसको समानतर रेखा कहते है अच्छा एक बास समझ में आया है जब एक रेखा जिस बिंदू पर मिलती है या कटती है टच होती है उसी बिंदू का उसका हल होता है तो यह ये रेखा इस वाले रेखा पर कहीं किसी बिंदू पर टच कर रहे नहीं कर रहे तो इसका कोई हल नहीं होता तो जिसका कोई हल नहीं होता वो क्या कहलाता है असंगत कहलाता है पहली चीज़ यह असंगत है क्या है आसंगत है जो देखिए यही समांतर ही रेखा असंगत होती ह ति हैं आपको याद रखना है समझण है तीसरी रेखा है उसके बारे में करते हैं जिसे संफाति रेखा की दोसे प्रकार थे संफाति हुड़्यवा इस तरीके से जो रेखा होती है, यानि A1 upon A2 B1 upon B2 C1 upon C2, यानि सभी मैच करते रहे, जैसे कहले लिख दे, एक बटा दो, एक बटा दो, एक बटा दो, ऐसे जो रेखा होती ही, वो आपकी कैसी रेखा कहता है, संपाती रेखा, तो संपाती रेखा की पहचान यही है, सभी मैच करना चाहिए, तो यह संपाती रेखा होगी, जो संपाती रेखा होती है, उसका क्या होता है, अनेका, संपाती रेखा कैसी होती है, जैसे यह रेखा है, इसी रेखा को पर दूसरा रेखा भी चड़ जाए, तो इस प्रकार से औने फंटाटता होता है यह संगत है लेकिन इसमें रेका सेंगे अने So लोगा तो आप समझ जे सकते हैं कि उसका अनेखल होगा क्यों इसका हो होगा अने खमेल होता है यह चीज है आपको माइंड में होना चाहिए अने ख़ल होगा इसका अने हल होगा तो अब देखिए इन तीनों पर आपको समझाने के यह चो है एक δोहिते हैं और आप उसमें समझाते है कि कौन सब खोशंग किस तरीके से आपको solve करना है कैसे आपको पहचानना है जैसे हम ले लेते हैं 3x plus 2y is equal to plus 6 is equal to 0 5x plus 3y plus 2 is equal to 0 ठीक है तो अब हम उसे दिया रहेगा बताएगा कि आप बताईए कि यह कौन सा रेखा है और कभी-कभी यह पूछ लेता है कभी-कभी देखो यह वाला आपका जो होता है उपर वाला यह सारे a1 होते हैं यह आपका b1 होते हैं लाश्ट वाला आपका c1 होता है और यह नीचे वाला आपका a2 होता है यह वाला आपका b2 होता है और यह वाला आपका c2 होता है तो मारा main formula यही होता है a1 upon a2 b1 upon b2 और c1 upon c2 यह आपक हमारा पहला ही condition है पहला और दूसरा नमिले तीसरा मिले चाहे लेकिन firearm तो दूसरा कैलती है प्रतिछे पहला नमिले तो ऊसी है रेखा कैलाती है का है यह जब इसका graph बनाएंगे तो यह रेखा एक दूसरे बिंदों पर काटेंगी एक ही अधिती हल होता यानि दो प्रकार के एक ही हल होगा जिसका दो मानोते हैं शबीप खो़एक याजएगी तो इस प्रकार जो प्रतिछे दी रेखा होगा हे संघत होता है तो ऐसे हमको पता चलता है फिर हम एक example दूसरे वाले पर लेते हैं इसको देख लेते हैं किस तरीके से question है ऐसे कर लेते हैं देखिए यहाँ पर देखिए 4x plus minus 2y plus 6 is equal to 0 8x minus 4y is equal to 5 is equal to 0 तो अब हमको इसको चेक करना है कि यार एका कैसा है संपानता रहे पतिचे दिये कि संपाती है तो हमारा क्या वही फार्मूला होता है a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 यह इस वाले में मान में रखना है तो उपर क्या है 4 है 4 बटे 8 और उसके बाद क्या है minus 2 बटा minus 4 चिन के साथ लिखना होता है प्लस का चिन हम लेते नहीं है ठीक है यह चीज़ आपको ध्यान देदा है तो माइनिस से माइनिस कर गए 2 एक कम 2 2 दूनी 4 4 एक कम 4 4 दूनी 8 तो एक बटा 2 एक बटा 2 यहाँ पे 6 बटा 5 तो पहला दूसरा मैच कर रहा देखो हम तीसरे पर और हमारा नेश्च्ट विडियो जबाएगा तो आज जो है Inspiron होग्ट मेंब मुए लेना विषट होता तो इंट्रणक्षन आपको देखना बहूत जरूरी है तो क्योंकि आगे आपका जो है कई प्रोशनावली इसी से जो है related रहेंगे यह basic आपका यह मालूम है तो आप इसमें बारी से बारी question आसानी से कर सकते हो तो आप तीसरा हम देखेंगे इसमें पहचानने के तरीका संपाती रेखा को कैसे पहचानेंगे तो बार बिल्कुल देखें 2x प्लस 3y यहाँ पे आपका हो जाएगा प्लस का 6 is equal to 0 4x प्लस 6y 12 is equal to 0 अब हमें देखता है कि यह रेखा संपाती है कि नहीं है तो आईए देखते हैं आईसे ही question रहेगा बताईए कि यह कैसा रेखा है तो आपका वही बेसिक फंडा है a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 2 बटा 4 बिल्कुल ऐसे लिखना 2 बटा 4 फिर बरावर में 3 बटा 6 फिर आपका क्या होगा 6 बटा 12 तो 6 बटा 12 इस तरीके से question देखना है तो ऐसे देखिए 2 एक कम 2 2 दूरी 4 तीन एक कम 3 तीन दूरा 6 छे एक कम 6 छे दूरा 12 तो आपको यहाँ देखने को मिला है सब में equal में आ रहा है यानि एक बटा 2 और एक बटा 2 और एक बटा 2 तो इस तरीके से आए 1 upon 2 1 upon 2 जिसमें सभी में बराबर हो जाता है वो कैसा रेखा कहलाता है सनपाती रेखा तो यह रेखा कैसे कहलाएगी सनपाती रेखा सनपाती र संपाती रेखा तो यह चीजे आपको बहुत जरूरी जानकारी होनी चाहिए जो बेसिक कोशन आपको जह है यहीं से उठेगा जबहुकर पर बहुत सारे ज़िए चोटे बड़े बड़े कोशन यह आपको बेसिक पता होना चाहिए कि संपाती रेखा समानतार रेखा और पतिछेदी रेखा को कैसे पहचाने और कैसे जाने किसके संगा थे कौना संगा थे किसका ने खले है तो ये चीज़ आपको याद रहेगा तो बिल्कुल 100% हम बता सकते हैं आप आसानी से इस कोश्चन इस चैप्टर का जो भी कोश्चन होगा आसानी से चुटकी बजा के आफ सॉल्ट कर लेंगे जैसा आप ये वीडियो लगा फिलिस लाइक कीज़ेगा सेर कीज़ेगा सस्क्राइब कीज़ेगा थेंक ये सो मच अपने दोस्तों से भी उताना मत भूलिएगा थेंक ये सो मच